प्रीवियस वीडियो में हमने largest phylum of animal kingdom के विषय में पढ़ा था, जो कि है आर्थ्रोपोडा। आज इस वीडियो में हम सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम को कवर करेंगे, जो कि है phylum Mollusca. So welcome to biology mentor. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक Phylum Mollusca. संघ मोलस्का की बात करें तो मोलस्का एक लैटिन वर्ड मोलिस से डिराइव हुआ है, जिसका अर्थ होता है सॉफ्ट। तो मोलस्का संघ के अंतर्गत सॉफ्ट बॉडी एनिमल्स आते हैं। तो ऐसे प्राणी जिनमें कोमल शरीर पाया जाता है, उन्हें संघ मोलस्का के अंतर्गत रखा गया है। तो इनके जो लक्षण है, सामान्य लक्षण नंबर पहला लक्षण है, मोलस्का दूसरा सबसे बड़ा संघ है। प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ है आर्थ्रोपोडा, जिसके विषय में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो मिस किया है तो चैनल के प्लेलिस्ट या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे देख सकते हैं, उनमें काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए गए हैं। मोलस्का दूसरा सबसे बड़ा संघ है और इसका अगला लक्षण है, इस संघ के अधिकांश जंतु समुद्री जल में पाए जाते हैं। तो ये जीव अधिकांशतः लवणीय जल में पाए जाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये जंतु कुछ स्थल में भी पाए जाते हैं और कुछ अलवणीय जल या फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं। तो हैबिटेट की दृष्टि से या समुद्री जल हो या अलवणीय जल हो या स्थल हो, तीनों जगह इनके सदस्य पाए जाते हैं। इनकी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन को देखें तो इनका शरीर संगठन अंग तंत्र स्तर का होता है। विभिन्न प्रकार के ऑर्गन्स मिलकर ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। अगला पॉइंट है, ये द्विपार्श्व सममित त्रिकोरकी तथा प्रगुही प्राणी होते हैं। अगर इनके शरीर की बात करें तो इनका शरीर केवल एक प्लेन से दो बराबर भागों में बढ़ सकता है। इस प्रकार की सिमेट्री को द्विपार्श्व सममित या बायलेटरल सिमेट्री कहते हैं। इन जंतुओं के शरीर में अगर भ्रूणीय स्तर की बात करें तो तीन लेयर पाई जाती है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म। इस प्रकार ये त्रिकोरिकी या ट्रिप्लोब्लास्टिक जीव कहलाते हैं। इनके शरीर में ट्रू सीलोम पाया जाता है। तो ऐसे जीव जिनमें सीलोम उपस्थित होता है इन्हें प्रगुही या सीलोमेट जीव कहते हैं। तो ये द्विपार्श्व सममित, त्रिकोरिकी और प्रगुही प्राणी होते हैं। इनका शरीर कोमल होता है, काफी सॉफ्ट इनकी बॉडी होती है, जिसकी वजह से बॉडी को प्रोटेक्शन प्रदान करने के लिए शरीर के बाहर एक कठोर कैल्शियम का कवच प्रेजेंट रहता है। इनके अगले लक्षण की बात करें, इनका शरीर अखंडित होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा में पढ़ा था, जिनमें बॉडी सेगमेंटेड होती थी, लेकिन इनकी बॉडी अखंडित होती है, सेगमेंट्स अनुपस्थित होते हैं। लेकिन इनके शरीर की बात करें तो तीन भागों में इनका शरीर बटा रहता है। नंबर पहला सिर या हेड, दूसरा पेशीय पाद या मस्कुलर फुट और तीसरा अंतरंग ककुद या विसरल हम्प। अगर इसको समझने के लिए हम डायग्राम बनाते हैं, यह इनका शरीर है, इनका सिर है, और ये इनमें, इनकी बॉडी में एक विसरल हम्प उपस्थित है और यहाँ पर यह इनमें पाए जाने वाला मस्कुलर फुट है। तो ये इनकी बॉडी में हो गया हेड, ये हो गया विसरल हम्प और ये इनकी बॉडी में है मस्कुलर फुट। तो इनका शरीर तीन भागों से या तीन भागों में बटा रहता है, हेड, विसरल हम्प और मस्कुलर फुट। अब इसके बाद इनकी जो संरचना होती है किस प्रकार की होती है इसको भी समझिए आप। जो विसरल हम्प है, विसरल हम्प या अंतरंग ककुद, इसके ऊपर एक त्वचा की नरम तथा स्पंजी परत पाई जाती है जो कि विसरल हम्प को कवर करती है। इसके बॉडी के ठीक ऊपर एक त्वचा की नरम एक परत पाई जाती है और इस परत को कहते हैं मेंटल। इस परत को मेंटल या प्रावार कहते हैं। और मेंटल के भी ऊपर एक कैल्शियम का अब आवरण पाया जाता है, इसके ऊपर एक कैल्शियम का आवरण पाया जाएगा जो कि काफी कठोर होता है, जो कि ये है आपका ये कैल्शियम का आवरण, कैल्शियम का कवच है, कैल्शियम सेल या कैल्शियम कवच ही पाया जाता है। तो इनकी बॉडी में तीन पार्ट्स हैं, हेड, विसरल हम्प और मस्कुलर फुट। अब इनका जो विसरल हम्प है इसके ऊपर त्वचा की एक नरम तथा स्पंजी लेयर पाई जाती है जिसको कहते हैं मेंटल, और मेंटल के भी ऊपर कैल्शियम का कवच होता है जो कि पूरी बॉडी को प्रोटेक्शन प्रदान करता है। अब बात करें मेंटल और विसरल हम्प, इस मेंटल और विसरल हम्प के बीच के खाली स्थान को, इस खाली स्थान को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं मेंटल कैविटी। इस खाली स्थान को कहेंगे मेंटल कैविटी। इसी मेंटल कैविटी में गिल्स पाए जाते हैं, फेदर लाइक गिल्स पाए जाते हैं जो कि रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन में सहायक होते हैं। श्वसन और उत्सर्जन क्रिया में ये गिल्स सहायक होते हैं। तो इनका शरीर तीन भागों में बटा होता है, सिर, पेशीय पाद और अंतरंग ककुद। अंतरंग ककुद के ऊपर त्वचा की एक नरम और स्पंजी परत पाई जाती है जिसको कहते हैं मेंटल या प्रावार। इस मेंटल और विसरल हम्प के बीच के खाली स्थान को मेंटल कैविटी कहते हैं और इस मेंटल कैविटी में गिल्स पाए जाते हैं और यह गिल्स श्वसन और एक्सक्रीशन अर्थात श्वसन क्रिया और उत्सर्जन में सहायक होते हैं। और इस मेंटल के भी बाहर एक कैल्शियम का एक आवरण होता है जो कि काफी कठोर होता है, जो जिससे कि पूरी बॉडी प्रोटेक्ट रहती है। तो त्वचा की नरम तथा स्पंजी परत ककुद या हम्प के ऊपर प्रावार या मेंटल बनाती है, जो कि हमने यहाँ पे डायग्राम में देख लिया। ये प्रावार या मेंटल विसरल हम्प के ऊपर एक त्वचा की परत के द्वारा बनती है। ककुद तथा प्रावार के बीच के खाली स्थान को मेंटल कैविटी कहते हैं। इस मेंटल कैविटी में फेदर लाइक क्लोम या गिल्स पाए जाते हैं जो कि श्वसन और उत्सर्जन में सहायक होते हैं, जिसको हमने पहले ही डायग्राम से देख लिया है। इनके मुख में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट और आता है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया इनकी बॉडी में कौन कौन से पार्ट्स पाए जाते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनके मुख में भोजन के लिए रेती के समान घिसने का अंग होता है, इसे रेती जिह्वा या रेडुला कहते हैं। तो इनके मुख के अंदर एक संरचना पाई जाती है जिसको रेती जिह्वा या रेडुला कहते हैं, जिसमें छोटे छोटे एक टीथ लाइक संरचनाएं पाई जाती है जो कि भोजन को चबाने में सहायक होती हैं। तो रेडुला इनके मुख में पाया जाता है जो कि भोजन को चबाने का एक कार्य करते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट संरचना इनके शरीर में पाई जाती है। नेक्स्ट इनका जो कैरेक्टर है वह है सामान्यतः इनमें नर और मादा पृथक होते हैं, अर्थात ये एक लिंगी होते हैं और ये अंड प्रजक या ओविपेरस होते हैं। अंडे देने वाले जीवों को ओविपेरस कहा जाता है। इनमें सामान्यतः अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, इनमें लार्वा अवस्था देखने को मिलती है, अर्थात जब जाइगोट से एम्ब्रियो और उससे जब वयस्क बनता है तो उसके बीच में एक अवस्था पाई जाती है, अर्थात वहां लार्वा अवस्था देखने को मिलती है। तो इस प्रकार के परिवर्धन को अप्रत्यक्ष परिवर्धन कहते हैं। इनमें पूर्ण पाचन तंत्र पाया जाता है। इनमें भोजन को ग्रहण करने के लिए, भोजन को शरीर के अंदर रखने के लिए इनमें मुख पाया जाएगा और वेस्ट मटेरियल को शरीर से त्यागने के लिए एनएस का भी इसमें उपस्थिति देखने को मिलेगी। अर्थात मुख और एनएस अगर पाए जाते हैं तो ऐसे पाचन तंत्र को पूर्ण पाचन तंत्र कहते हैं। इसके सिर पर संवेदी स्पर्शक या सेंसरी टेंटिकल पाए जाते हैं, अर्थात इसमें सेंस ऑर्गन्स भी पाए जाते हैं जो कि विभिन्न प्रकार की, जैसे स्मेल है या देखने या स्पर्श करने का कई सारे कार्य करते हैं। ऐसा अर्थात इसमें संवेदी स्पर्शक या सेंसरी टेंटिकल उपस्थित होते हैं इसके हेड रीजन में। अगला पॉइंट है, इनमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। हृदय से जब रक्त अलग अंगों और ऊतकों को प्रोवाइड किया जाता है तो ये बंद वाहिकाओं में न बह के खुले रूप में बहता है और अंग और ऊतक इसमें डूबे रहते हैं। इस प्रकार के परिसंचरण तंत्र को खुला परिसंचरण तंत्र कहते हैं, जो कि इन सदस्यों में पाया जाता है। अब कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। एनसीईआरटी बुक में कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, लेकिन उनमें से जो इंपॉर्टेंट है, नंबर पहला पीला या सेब घोंघा Apple snail जिसको कहते हैं, दूसरा है सीपिया या कटलफिश, और तीसरा है ऑक्टोपस या जिसे हम Devil fish कहते हैं। कभी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन, कि कौन सा जो जीव है वह वास्तविक फिश नहीं है। जो तीन उसमें से वास्तविक फिश के नाम हो सकते हैं और चौथा नाम हो सकता है कटलफिश या Devil fish. तो इस तरह से ये फिश ना होके ये है मोलस्का, तो ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बन जाते हैं। और बाकी भी अगर आप याद करना चाहें तो एनसीईआरटी बुक में गिवन है, पिंकटाडा, लोलिगो, एप्लाइसिया, डेन्टेलियम, कीटोप्ल्यूरा या काइटन। तो ये बाकी एग्जाम्पल भी हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो इनको भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको इन तीनों को याद रखना है।
कुछ डायग्राम्स हैं जो कि एनसीईआरटी बुक में दिए गए हैं। पहला है आपका सेब घोंघा या पीला और दूसरा है ऑक्टोपस। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलते हैं फाइलम इकाइनोडर्मेटा के साथ। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। Thank you.